नमस्कार दोस्तों, Harshit Dwivedi Education में आपका स्वागत है। मेरा नाम है विनीत सागर। RAJA RAM MOHAN ROY जी के बारे में आप सबको मालूम है, एक ग्रेट रिफॉर्मर थे, Father of Modern Indian Renaissance आप बोल सकते हो। तो आज इस वीडियो में इनके बारे में कुछ इंपॉर्टेंट डिटेल्स हम डिस्कस करेंगे और साथ-साथ में इनकी जो पॉलिसीज थे, विजन थे, वो आज के सिनारियो में कैसा रिलेवेंट है वो भी डिस्कस करेंगे। शुरुआत करते हैं दोस्तों, one of the most influential social and religious reformers of the nineteen century आप बोल सकते हो RAJA RAM MOHAN ROY जी को। इनका जन्म मई ट्वेंटी सेकेंड सेवनटीन सेवेंटी टू में हुआ था, then Bengal presidency Radhanagar में, आज राधानगर हुगली डिस्ट्रिक्ट में आता है। तो इनका टू फिफ्टीथ बर्थडे एनिवर्सरी है दोस्तों 2022 में। आजकल का changing social and religious circumstances को देखते हुए RAJA RAM MOHAN ROY जी के जो कॉन्ट्रीब्यूशंस थे, like in women's emancipation, education को मॉडर्नाइज करने में, रिलीजियस ऑर्थोडॉक्सी के अगेंस्ट फाइट करने में, ये आज के टाइम पर काफ़ी रेलेवेंट है। वैसे पेंगुइन बुक्स द्वारा 2010 में एक किताब पब्लिश हुई थी, makers of modern India, written by historian Ramachandra Guha. ये किताब बेसिकली रिपब्लिक ऑफ इंडिया को एग्जिस्टेंस में लाने वाले पुरुषों और महिलाओं के काम और शब्दों को प्रोफाइल करती है। तो इस किताब में रामचंद्र गुहा साहब ने RAJA RAM MOHAN ROY के बारे में ये लिखा है, वो इंडियन सबकॉन्टिनेंट का पहला व्यक्ति थे जो ट्रेडिशनल सोशल स्ट्रक्चर्स के चैलेंजेस के अगेंस्ट फाइट किया और वो उन पहले इंडियंस में से एक थे जिनके विचार और व्यवहार परिजन, जाति और धर्म के बंधनों से बंधे नहीं थे। RAM MOHAN ROY जी का जन्म एक अपर कास्ट ब्राह्मण फैमिली में हुए थे, जहां ऑर्थोडॉक्स कास्ट प्रैक्टिसेस फॉलो होते थे, like child marriage, polygamy, polygamy मतलब एक से ज्यादा बार शादी करना, डाउरी सिस्टम, ये सब प्रिवेलेंट थे। और RAM MOHAN ROY की भी शादी एक से ज्यादा बार हुई थी उनकी बचपन में। वो एक पॉलीग्लोट थे। पॉलीग्लोट मतलब एक से ज्यादा लैंग्वेजेस जानने वाला। वो बंगाली जानते थे, पर्शियन, अरबिक, संस्कृत और इंग्लिश भी जानते थे। आप देखिए इतने सारे लैंग्वेजेस वो जानते भी थे और इतने सारी लैंग्वेजेस में वो लिटरेचर, कल्चर ये सब भी पढ़ते थे। तो ये सब पढ़ने के बाद उन्हें हमारे देश में जो ट्रेडिशनल सोशल स्ट्रक्चर चल रहा था, कास्ट सिस्टम चल रहा था, रिलीजियस डॉगमास जो चल रहा था, वो बिल्कुल पसंद नहीं थे। और विशेष रूप से उन्होंने सती जैसे प्रथाओं का पीछा किया जो विधवाओं को अपने पति की चिता पर बलि देने के लिए मजबूर करती थी। अब इसके पीछे एक रीजन भी था दोस्तों, राय की भाभी उनके बड़े भाई की मृत्यु के बाद ऐसा ही एक शिकार हुई थी, तो इसी वजह से वो सती जैसे प्रैक्टिसेस के अगेंस्ट काफी फाइट किया। और एटीन सेंचुरी के अंत में मुगलों का पतन और बंगाल में ईस्ट इंडिया कंपनी का आरोहण भी वो समय था जब राय धीरे-धीरे अपने आप में आ रहा था।
उनकी एजुकेशन की वजह से उन्हें फिलोसफी एंड थियोलॉजी में बेसिकली दर्शन और धर्मशास्त्र में काफी इंटरेस्ट था और उन्होंने वेदास एंड उपनिषद भी पढ़े and religious text of Islam and Christianity भी पढ़े। सबसे ज्यादा इन्हें फैसिनेट किया था यूनिटेरियन फैक्शन ऑफ क्रिश्चियनिटी। देखिए क्रिश्चियनिटी एक मोनोथिस्टिक रिलीजन आप बोल सकते हो जिसमें प्रेसेप्ट्स ऑफ मोनोथिज्म है। मोनोथिज्म मतलब क्या है? एक ईश्वरवाद आप बोल सकते हो। तो इन्हें सबसे ज्यादा फैसिनेट किया था क्रिश्चियनिटी। इन्होंने काफी सारे मामलों के ऊपर व्यापक पद लिखे, लाइक थियोलॉजी के ऊपर, पॉलिटी के ऊपर, ह्यूमन राइट्स के ऊपर, और काफी सारे संस्कृत टेक्स्ट को बंगाली में ट्रांसलेट भी किया। वैसे RAM MOHAN ROY रिलीजन के अगेंस्ट नहीं थे, वो तो ये बिलीव करते थे सोसाइटी में जितने फंडामेंटल चेंजेस होनी चाहिए वो रिलीजन से ही शुरू होना चाहिए। उन्होंने कभी भी रिलीजियस होने का या फिर सेक्युलर होने के बीच में जो डिस्टिंक्शन क्या है ये भी नहीं बनाया। वो रिलीजन के अगेंस्ट कभी भी नहीं फाइट किया, पर रिलीजन के नाम पर जो मिस रिप्रेजेंटेशन हो रहा था या फिर जितने traditional barbaric practices and rituals चल रहा था सोसाइटी में, उसके अगेंस्ट फाइट किया। इसलिए रविंद्रनाथ टैगोर जी ने उन्हें भारत पथिक भी बोले थे। टैगोर जी का कहने का मतलब यह था कि राम मोहन ने उनके व्यक्तित्व में इंडियन सिविलाइजेशन की जो स्पिरिट, हमारी प्लूरलिज्म की जो भावना है, मतलब बहुलवाद की जो भावना है और सहिष्णुता को एक साथ जोड़ा, इसलिए उन्होंने राम मोहन जी को भारत पथिक बोले थे। वैसे दोस्तों 1814 में इन्होंने आत्मीय सभा या फिर सोसाइटी ऑफ फ्रेंड्स स्टार्ट किए थे to nurture philosophical discussions on the idea of monotheism in Vedanta. वैसे मोनोथिज्म से काफी इंस्पायर्ड थे। मैंने आपको पहले ही बोला था क्रिश्चियनिटी में जो मोनोथिज्म प्रिंसिपल फॉलो हो रहा था उसे काफी इंस्पायर्ड थे। और इसके साथ साथ इन्होंने आइडोलेट्री के अगेंस्ट, आइडोलेट्री मतलब जो आइडोल्स का वर्शिप करते हैं, कास्टिज्म के अगेंस्ट, चाइल्ड मैरिज के against and other social ills के अगेंस्ट भी आत्मीय सभा के थ्रू कैंपेन किया। इसके बाद 1828 में इन्होंने ब्रह्मो सभा फॉर्म किया था। ये ब्रह्मो सभा आत्मीय सभा का एक कंटिन्यूएशन आप बोल सकते हो। और ब्रह्मो सभा इन्होंने स्टार्ट किया था विथ देवेंद्र नाथ टैगोर। अब देवेंद्र नाथ टैगोर कौन है दोस्तों? रविंद्रनाथ टैगोर जी के पिताजी थे। Now abolition of sati, educational and religious reforms. ये जब कोलकाता में थे करीब 15 साल के लिए, ही become a prominent public intellectual. इन्होंने कैंपेनिंग किया एजुकेशन को मॉडर्नाइज करने के लिए, इन पर्टिकुलर वेस्टर्न करिकुलम को इंडिया में इंट्रोड्यूस करने के लिए, एंड इन्होंने साथ-साथ में सेवरल एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस भी स्टार्ट किया कोलकाता में। 1817 में इन्होंने स्कॉटिश फिलांथ्रोपिस्ट डेविड हेयर के साथ कोलैबोरेट करके हिंदू कॉलेज सेटअप किया। आजकल हिंदू कॉलेज प्रेसिडेंसी यूनिवर्सिटी के नाम पर जाना जाता है। इसके बाद एंग्लो हिंदू स्कूल इन 1822, 1830 में अलेक्जेंडर डफ को असिस्ट करके जनरल असेंबलीज इंस्टीट्यूशन सेटअप किया। जनरल असेंबलीज इंस्टीट्यूशंस बाद में स्कॉटिश चर्च कॉलेज बन गया।
और फाइनली 1829 में RAJA RAM MOHAN ROY, ईश्वर चंद्र विद्यासागर, इन सबके रिलेंटलेस सपोर्ट की वजह से सदी अबोलिश किया गया under the governor generalship of William Bentinck. इन्होंने ब्रिटिश गवर्नमेंट को पिटिशन भी फाइल किया विमेन की प्रॉपर्टी राइट्स के लिए, फ्रीडम ऑफ द प्रेस के लिए 1829 में और 1830 में, और इन्हें टाइटल ऑफ राजा दिए थे मुगल एम्परर अकबर सेकंड। इनके रेडिकल थॉट्स एंड विजन की वजह से यूनाइटेड किंगडम एंड अमेरिका जैसे कंट्रीज में इन्हें काफी रिकग्निशन मिला, पर इंडिया में इन्हें काफी कुछ अटैक्स फेस करना पड़ा था, क्योंकि इंडिया में कुछ एलिट क्लासेस को इनके रिफॉर्मिस्ट एजेंडा पसंद नहीं हो रहा था और कुछ ब्रिटिश रिफॉर्मर्स एंड फंक्शनरीज के जो व्यूज थे वो इनसे काफी अलग थे, इसलिए इंडिया में उस वक्त इतना अच्छा रिसेप्शन उन्हें नहीं मिला था। तो दोस्तों दैट्स इट। अब इनके टू फिफ्टीथ बर्थ एनिवर्सरी में क्या-क्या सेलिब्रेशंस प्लान्ड है। सबसे पहले वेस्ट बंगाल में इनका एक स्टैचू अनवील किया गया at RAJA RAM MOHAN ROY library foundation Salt Lake by G K Reddy, ministry of culture tourism and development of north east region. West Bengal state government इनका एंसेस्ट्रल हाउस है जो राधानगर हुगली डिस्ट्रिक्ट में, उस हाउस का रिपेयर्स करवाया है और इस हाउस को हेरिटेज स्टेटस भी कन्फर करने वाला है। कोलकाता में जो साधारण ब्रह्मो समाज है उन्होंने 3 दिन का इनॉग्रल प्रोग्राम भी ऑर्गेनाइज किया है और एक philatelic exhibition on the Bengali renaissance भी ऑर्गेनाइज किया है by Ram Mohan library and free reading room, जो 1904 में सेटअप हुआ था। तो ये सारे सेलिब्रेशंस प्लान है दोस्तों देश भर में। तो दोस्तों दैट्स इट। आई होप आपको वीडियो थोड़ा बहुत इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। वैसे RAJA RAM MOHAN ROY जी के बारे में बताना है तो बहुत कुछ बताना पड़ेगा दोस्तों। वैसे NCERTs में हमने कवर किया ही है रिनेसेंस के बारे में। इनके कॉन्ट्रीब्यूशन इतने हैं दोस्तों सोसाइटी के लिए, सोसाइटल राइट्स के लिए, वीमेंस एम्पावरमेंट के लिए, हमारा ट्रेडिशनल सोशल स्ट्रक्चर में जितने बारबरिक प्रैक्टिसेस हो रहा था उन सबको बंद करने में RAJA RAM MOHAN ROY जी का जो कॉन्ट्रीब्यूशन है वो हम भूल नहीं सकते। सो लेक्चर की PDF एज यूजुअल आपको टेलीग्राम चैनल में मिल जाएगा, जिसका लिंक नीचे प्रोवाइडेड है। Thank you for watching, bye bye, have a nice day.